नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं प्राचीन भारत के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये हो जाते हैं वन लाइनर की फॉर्म में। ये इतिहास के मिल जाते हैं जो प्राचीन इतिहास हो जाता है और एक ही वीडियो में हम जो है कोशिश करेंगे प्राचीन इतिहास के सारे क्वेश्चन कवर करने की। और ये जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं UPPCS RO ARO और उत्तर प्रदेश की बाकी सभी एग्जाम में जो है ये क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। शॉर्ट क्वेश्चन है और इसी तरह के क्वेश्चन जो हैं आपको मिलते हैं देखने को आपकी परीक्षा में। और ये वो क्वेश्चन है जो आपसे कहीं ना कहीं पूछे भी गए हैं पहली परीक्षाओं में। तो चलिए देर नहीं करेंगे, शुरू करेंगे आज का हमारा वीडियो। ये शॉर्ट क्वेश्चन है और बहुत कम समय में हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराने वाले हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए देर नहीं करेंगे, शुरू करेंगे आज का हमारा इंपॉर्टेंट वीडियो। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा हम स्पीड से चलने वाले हैं क्योंकि इसमें लगभग आपको 500 से ज़्यादा ही क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो चलिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या हो जाता है, मध्यपाषाण स्थलों को भौगोलिक दृष्टि से पश्चिम से पूर्व के क्रम में लिखना है। तो पश्चिम से पूर्व का जो क्रम हो जाता है, सबसे पहले मैं दहा हो जाएगा, लेखनिया, तीसरा हो जाता है पैसरा और चौथा हो जाता है आपका वीरभानपुर। ये इसी तरह से आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद यहाँ पर दिया गया है आपका सही सुमेलित करने के लिए। नवासा जो है ये वर्तमान स्थान हो जाता है इसका महाराष्ट्र में। ये पुरातात्विक स्थल दिए गए हैं इधर की तरफ और यहाँ दिए गए हैं आपके वर्तमान के स्थान। तो नवासा हो जाता है महाराष्ट्र में, ईसमपुर हो जाता है कर्नाटक में, डीडवाना हो जाता है राजस्थान में और गुडियाम गुफा हो जाती है आपकी तमिलनाडु में। यह आपको सुमेलित करने के लिए ही दिया जाएगा आपके एग्जाम में। प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन क्या था? प्राचीन काल में आर्यों का जो जीविकोपार्जन था वो हो जाता है शिकार, जिसको आप आखेट भी कहते हैं, ठीक है, इसी को कहा जाता है शिकार खेलना। वह स्थल जहाँ से प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं तो वो हो जाता है मेहरगढ़, ठीक है, मेहरगढ़ से मिले हैं प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण। गंगा घाटी में धान की खेती का प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से मिले हैं? गंगा घाटी की बात हो रही है तो ये मिल जाते हैं आपके लोहरादेव से। मध्य पाषाणिक स्थल से पशुपालन के साक्ष्य उपलब्ध हुए हैं, तो पशुपालन के जो साक्ष्य उपलब्ध हुए हैं ये हो जाते हैं आपके बागौर से। सारे क्वेश्चन आपसे कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। मध्य मध्य पाषाण काल में पशुपालन के जो प्रमाण है ये लेखनीय से मिल जाते हैं। मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के जो प्रमाण मिले हैं मध्य पाषाणिक प्रसंग में ये मिल जाते हैं आदमगढ़ से। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन प्रारंभ हुआ था, तो पशुपालन प्रारंभ हो जाता है ये आपका मध्य पाषाण काल में। मृत्यु रहित नवपाषाणिक स्तर प्रकाश में आया था, जो मृत्यु रहित था नवपाषाणिक स्तर ये गुफ कराल से मिल जाता है। खदानों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी, ये हो जाती है आपकी नवपाषाण काल से, ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं।
नवपाषाण कालीन गर्त निवासों के जो अवशेष हैं ये बुर्जहोम से मिले हैं, गुफकराल से मिले हैं। बुर्जहोम आपका जम्मू कश्मीर में हो जाता है और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। राका टीला ये नवपाषाणिक स्थल से मिला है, किससे संबंधित हो जाएगा? तो राका जो टीला है ये संगनकल्लू से संबंधित हो जाएगा जो कर्नाटक में है। भारतीय उपमहाद्वीप में धान की खेती के जो प्रमाण हैं, प्राचीनतम जो साक्ष्य हैं, वो मिल जाते हैं विंध्य क्षेत्र से। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त जो अनाज था वो हो जाता है जौ, ठीक है, वन नाइल की फॉर्म में है और हम आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको कराने वाले हैं। वस्त्रों के लिए कपास की खेती का जो आरंभ था सबसे पहले किया गया था भारत में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वृद्ध पाषाण स्मारकों की जो पहचान है वो की गई है मृतकों को दफनाने के स्थानों के रूप में, ठीक है, वृद्ध पाषाण स्मारकों की बात हो रही है। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल मिले हैं तो ये दमदमा से मिल जाते हैं। विंध्य क्षेत्र के शिलाश्रय जहाँ से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं तो ये मिल जाते हैं लेखनिया से, सर्वाधिक मानव कंकाल लेखनिया से मिल जाते हैं। भारत में वह शिलाश्रय जहाँ से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं तो ये मिल जाते हैं आपको भीमबेटका से। दहेरी एक पर्वतीय हड़प्पीय पुरास्थल है तो ये हो जाता है पंजाब में, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जाएगा दधेरी कहाँ स्थित है। इसके बाद ताम्रपाषाणिक जो स्थल है नवदा टोली वो कहाँ है, तो ये हो जाता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। नवदा टोली कई बार आपका जो है वीडियो के एग्जाम में भी ये पूछा गया था नवदा टोली। गैरिक मृदभांड जो पात्र होते हैं ओसीपी, इनका नामकरण हुआ था, तो इनका नामकरण हुआ था हस्तिनापुर से। भारत का वह स्थल जहाँ खुदाई से लोह धातु के प्रचलन के प्रमाण मिले हैं। भारत का वह स्थल हो जाता है जो खुदाई के लोह धातु के प्रचलित प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं, तो ये हो जाता है अतरंजी खेड़ा। तामासर काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों के शरीर को फर्श के नीचे रखकर दफनाते थे, तो फर्श के नीचे रखकर दफनाते उत्तर से दक्षिण की ओर। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लोह युग का त्रियुगीय विभाजन किया था, तो ये किया गया था थॉमसन के द्वारा। भारत में प्रथम पुरापाषाणिक उपकरण की खोज करने वाला रॉबर्ट्स ब्रूस फुट एक भूगर्भ वैज्ञानिक था। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा गया है आर ओ आर ओ की परीक्षा में। ताम्रपाषाणिक स्थल ताम्रपाषाणिक स्थल नवदा टोली उत्खनन किया था। नवदा टोली का जो उत्खनन किया था ये किया था एच डी सांकलिया ने। भीमबेटका की जो गुफाएं हैं ये हो जाती हैं शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध हो जाती हैं। दमदमा नामक पूरा स्थल संबंधित है, तो ये स्थल संबंधित हो जाता है मध्य पाषाण काल से। इसके बाद हमारे क्वेश्चन आ जाते हैं सिंधु सभ्यता से, और ये हो जाते हैं पहले जो है सबसे पहले आपको सुमेलित करने के लिए दिया जाएगा। तो चंद हुदड़ो कहाँ हो जाएगा, तो इसमें जो है ये प्रमाण मिले हैं आपके सरसों के, हड़प्पा से प्रमाण मिले हैं तिल के, कुंतासी से मिल जाते हैं कोंदों के, और हुलास से मिल जाते हैं ये धान के। और इधर की तरफ आप देख सकते हैं सारे क्वेश्चन जो हैं आपसे कहीं ना कहीं ये पूछे भी गए क्वेश्चन हैं।
हड़प्पा सभ्यता से जल संरक्षण के जो साक्ष्य हैं वो मिल जाते हैं धोलावीरा से। हड़प्पा पुरास्थल बनावली स्थित है, तो बनावली स्थित हो जाता है रंगोई नदी पर। हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी भारत के किस राज्य में स्थित है? जो मांडी हो जाता है ये हो जाता है आपका उत्तर प्रदेश में। सिंधु घाटी की सभ्यता के पुरा स्थल से नाव के चित्र या मॉडल प्राप्त हुए हैं, तो नाव के चित्र या मॉडल मोहनजोदड़ो और लोथल से प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो पशुपति शिव की प्रसिद्ध मोहर पर किस पशु का अंकन नहीं है? तो इस पर जो है सांड का अंकन नहीं मिलता है, ठीक है, चार का अंकन मिलता है इस पर, हाथी, बाघ और गेंडा एक सींग वाला, और एक और हो जाता है, ठीक है, तो चार के जो है इससे प्रमाण मिलते हैं। हड़प्पा संस्कृति के पूर्वी सीमांत का निर्धारण करता है, तो ये करता है आलमगीरपुर, और आलमगीरपुर हो जाता है ये मेरठ में। मरण पट्टिका पर उत्कीर्णित सिंहयुग देवता की कृति पाई जाती है, ये पाई जाती है आपकी लोथल में। हाथी दांत का पैमाना हड़प्पे संदर्भ में मिला है, तो ये मिल जाता है आपका लोथल से। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इनके महत्व को समझ पाया था, तो वो समझ पाया था आपका सर जॉन मार्शल। सिंधु सभ्यता का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो ये भी किया गया था सर जॉन मार्शल के द्वारा। सिंधु घाटी सभ्यता पर प्रकाश डालता है, तो ये डालता है पुरातत्व संबंधी खुदाई। सिंधु सभ्यता से संबंधित केंद्र जो उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो उत्तर प्रदेश में एक आपका आलमगीरपुर हो जाता है और एक हो जाता है आपका हुलास। हड़प्पा सभ्यता स्थल लोथल स्थित है, ये हो जाता है गुजरात में। हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण मिले हैं, तो ये मिल जाते हैं धोलावीरा से। एक जुते हुए खेत की खोज की गई है, तो ये की गई है कालीबंगा से। ये प्राचीन भारत की हम बात कर रहे हैं। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन स्थल पूरा, भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरा स्थल कौन सा है? तो ये हो जाता है राखीगढ़ी, जो हरियाणा में है। अधिसंग हड़प्पा स्थल स्थित है, ये हो जाता है सिंधु घाटी में। मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है, तो ये पूर्व आर्यकाल से मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है। हड़प्पा संस्कृति के जानकारी का प्रमुख स्रोत है, तो ये हो जाता है पुरातत्व खुदाई। इसके बाद अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है, अवेस्ता क्षेत्र से संबंधित है। अवेस्ता जो है संबंधित हो जाता है, तो ये हो जाता है ईरान से संबंधित। भारत में कपास की खेती का सबसे पहले साक्ष्य कहाँ मिला है? कपास की खेती का जो साक्ष्य मिला है भारत में, ये मिल जाता है मेहरगढ़ में। हड़प्पा का वह स्थान जहाँ पर मिट्टी के हल की आकृति मिली है, तो ये मिल जाती है बनावली से। वह स्थल जहाँ से शव पेटिका या ताबूत के प्रमाण मिले हैं, तो ताबूत के जो प्रमाण मिले हैं ये मिल जाते हैं हड़प्पा से। सिंधु सभ्यता का पोर्ट टाउन बंदरगाह कौन सा था? तो ये हो जाता है लोथल। भारत में स्वतंत्रता के बाद सर्वाधिक हड़प्पा संख्या में हड़प्पन स्थलों की खोज हुई है, तो ये हो जाती है गुजरात में। ये रैपिड फायर की हम बात कर रहे हैं, रैपिड फायर ये चल रहा है। और ये अब बात करेंगे हम ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल की।
ऋग्वेद में उल्लेखित दस राज युद्ध जो है ये लड़ा गया था, तो ये लड़ा गया था पुरुषनी नदी पर। सारे क्वेश्चन वो हैं जो आपसे पूछे गए हैं हर बार परीक्षाओं में। पुराणों के पांच लक्षणों का उल्लेख मिलता है, तो ये मत्स्य पुराण में मिल जाता है। एक हज़ार अट्ठाईस संस्करण है, तो ये हो जाते हैं ऋग्वेद में एक हज़ार अट्ठाईस संस्करण हो जाते हैं। अष्टक भी कहा जाता है, तो ऋग्वेद को जो है अष्टक भी कहा जाएगा। इसके बाद फिर से जो है एक सुमेलित करने के लिए क्वेश्चन आ जाता है। इधर वेद दिए गए हैं, इधर आपके दिए गए हैं ब्राह्मण, कौन सा किससे संबंधित है ये भी पूछा जाता है। ऋग्वेद की बात करेंगे तो कोशितई, कोशितकी और ऐत्रेय जो है ये हो जाते हैं ऋग्वेद से संबंधित। यजुर्वेद से शतपथ, तैत्तिरीय ब्राह्मण संबंधित हो जाते हैं। सामवेद से पंचविश, षड्विश, अद्भुत तथा जैमिनी जो है ये हो जाते हैं सामवेद से संबंधित। अथर्ववेद से पूछा जाता है बार बार आपकी परीक्षाओं में, गोपथ जो है ये अथर्ववेद से संबंधित हो जाएगा। एक वेदांग नहीं है, वेद का अंग नहीं है तो स्मृति हो जाएगा। वैदिक कालीन प्रशासन में भागदहु अधिकारी था, तो ये हो जाता है राजस्व कर जमा करने वाला। वह ग्रंथ जिसमें आयुर्वेद शब्द का प्रयोग हुआ है, तो ये हो जाता है ऋग्वेद में, आयुर्वेद शब्द का प्रयोग हुआ है ऋग्वेद में। महाभारत ग्रंथ का जो उपनाम है वो हो जाता है सतसहस्त्री संहिता। पवित्र गायत्री मंत्र ये अंतर्विष्ट है, तो ये हो जाता है ऋग्वेद में। गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम मिलता है, तो ये मिल जाता है आपको ऋग्वेद में। ऋग्वेद की मूल लिपि है तो ये हो जाती है ब्राह्मी लिपि। ऋग्वेद की मूल लिपि ब्राह्मी लिपि हो जाती है। ऋग्वेद पर आधारित आधारित संकलन है तो ये हो जाता है सामवेद। ऋग्वेद धर्म था तो ये हो जाता है बहुदेववादी। ऋग्वेद काल में जनता विश्वास करती थी, तो ये बलि और कर्मकांड पर जो है विश्वास करती थी जनता ऋग्वेदिक काल में। गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था। गोत्र जो शब्द होता है जो आप नाम के आगे लगाते हैं, उसका जो सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था ये हो जाता है आपका ऋग्वेद में। ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र संबंधित हैं, तो ये इंद्र से संबंधित हो जाते हैं सर्वाधिक मंत्र। सबसे प्राचीन वेद है तो ऋग्वेद हो जाता है, ठीक है। ट्रिक हमने बता रखी है आर वाई एस ए, ठीक है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ठीक है। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। वह वैदिक ग्रंथ जिसमें वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है, तो वर्ण शब्द का जो नामोल्लेख मिलेगा वो मिल जाएगा ऋग्वेद में। ऋग्वेद में निम्नलिखित ऋग्वेद में उल्लिखित यव शब्द किस कृषि उत्पाद हेतु प्रयुक्त किया गया है? ये हो जाता है जौ के लिए। ऋग्वेद में उल्लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध लड़ा गया था, तो ये परुष्णी या रावी नदी के किनारे लड़ा गया था। ऋग्वेद काल के प्रारंभ में महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था, तो एक गाय को समझा जाता था महत्वपूर्ण और मूल्यवान संपत्ति। वैदिक काल को अगण्य, वैदिक काल में अघन्य माना जाता था, तो अघन्य का मतलब हो जाता है ना मारने योग्य, और वो हो जाती है गाय, ठीक है, गाय को जो है मारना नहीं चाहिए। वैदिक साहित्य जिसमें मोक्ष की चर्चा मिलती है वो हो जाते हैं उपनिषद। वैदिक देवताओं में पुरोहित माना जाता था, तो बृहस्पति को जो है पुरोहित माना जाता था।
उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृति पर धुर समझा जाता था, तो ये हो जाता है कुरु और पांचाल को। वैदिक कर्मकांड में होता था, कर्मकांड में होता होता था, तो ये हो जाता है आपका ऋग्वेद में। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है, ये हो जाती है सिंधु, ये सर्वाधिक वर्णित नदी हो जाती है आरंभिक वैदिक साहित्य में। ऋग्वेद में मातेतमा, देवीतमा, नदीतमा और संबोधित किया जाता था, तो इस सरस्वती को जो है इस नामों से संबोधित किया जाता था। शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है, तो ये हो जाती है वाजसनेयी। शतपथ ब्राह्मण में उल्लेखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि थे, तो ये हो जाता है ऋषि गौतम राहुगण से। ये सभी जो है परीक्षाएं सभी के लिए जो है इंपॉर्टेंट हो जाती है ये वीडियो। जिस ग्रंथ में पुरुष मेघ उल्लेख हुआ है वह हो जाता है शतपथ ब्राह्मण। गोपथ ब्राह्मण संबंधित है, तो ये हो जाता है अथर्ववेद से। आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान उल्लेख उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है, तो ये मिल जाएगा आपका अथर्ववेद में। वह उपनिषद जिसमें पहली बार निराशावाद के तत्व दिखाई देते हैं, तो ये दिखाई देते हैं मैत्रायणी में। भारत प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है, तो ये मुंडक उपनिषद से लिया जा गया है सत्यमेव जयते। जिंद अवेस्ता ऋग्वेद में समानता है, तो जिंद अवेस्ता संबंधित है ईरान से। प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे, तो जो स्वर्णाभूषण है उनको निशाका कहा जाता था प्राचीन भारत में। चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन मिलता है, तो वो मिल जाता है आपका बोगसगोई अभिलेख, और ये एशिया माइनर में मिल जाता है। मनुस्मृति मुख्य संबंधित है, तो ये समाज की व्यवस्था से संबंधित हो जाती है मनुस्मृति। वह उपनिषद जिसमें आध्यात्मिक ज्ञान के लिए विषय में नचिकेता और यम का संवाद मिलता है, तो ये मिल जाता है कठोपनिषद में। ऋग्वेद में उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है, तो ये हो जाता है कुंभा क्रमु नदी पर। सर्वाधिक ऋग्वेदिक सूक्त समर्पित है, तो ये इंद्र को समर्पित हो जाते हैं। आर्य शब्द का सर्व शाब्दिक अर्थ है, तो आर्य शब्द का जो शाब्दिक अर्थ हो जाता है वो हो जाता है श्रेष्ठ। अध्वर्यु का अर्थ हो जाता है, तो ये हो जाता है यज्ञ करने वाला, ठीक है, अर्धवर्यु हो जाता है यज्ञ करने वाला पुरोहित। उपनिषद के राजा अश्वपति शासक थे, तो ये हो जाते हैं कैकेयी के। उपनिषद के राजा अश्वपति शासक थे, तो ये भी आपके कैकेयी के हो जाते हैं। सत प्रतिवर्ग वंश मनवत्तर और वंशानुचरित संकेतक हैं, तो ये संकेतक हो जाते हैं पुराणों के। भारत का प्रथम विधि निर्माता माना जाता है, तो ये माना जाता है मनु को। प्राचीन काल के महान विधि निर्माता थे, तो ये हो जाते हैं मनु। क्वेश्चन किसी भी तरह से आपसे पूछा जा सकता है। कोसे शब्द का प्रयोग किया गया था, जो कोसे शब्द है उसका प्रयोग किया गया था रेशम के लिए। क्लासिक है संस्कृत में आर्य शब्द का अर्थ हो जाता है एक उत्तम व्यक्ति, ठीक है, आर्य हो जाता है एक उत्तम व्यक्ति को कहा जाएगा आर्य।
ऋग्वेद है, एक स्रोतों का संकलन हो जाता है ऋग्वेद। इतिहास शब्द का जो उल्लेख है वो कहाँ मिलता है? तो ये अथर्ववेद में मिल जाता है। ऋग्वेद में उल्लेखित दस राजाओं का जो संग्राम हुआ है वो परुष्णी नदी पर हुआ है। अब बात आ जाती है छठी शताब्दी ईसा पूर्व की, जो उसकी राजनीतिक दशाएं, महाजनपद है और मगध का शासन है, वहाँ से जो है कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, ये हमने आपको दिखा दिए, सारे क्वेश्चन जो है पूछे गए क्वेश्चन हैं, सभी परीक्षाओं में ये पूछे जाते हैं। सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, ये अंगुत्तर निकाय में मिलता है। कलिंग नरेश खारवेल संबंधित था, तो ये हो जाता है चेदी वंश से संबंधित। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का जो मत्स्य महाजनपद स्थित था ये था राजस्थान में। प्राचीन नगर के अवशेष कुंभकार स्थल से प्राप्त हुए, तो ये प्राप्त हो जाते हैं पाटलिपुत्र से। मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार हुआ है, तो ये हो जाता है शिशुनाग का। ये रैपिड फायर की तरह से हम चल रहे हैं, ठीक है, और काफ़ी कम समय में हम जो है आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन कराने वाले हैं। मगध का शासक जिसने राज्यरोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं स्वयं इसी एवं स्वयं इसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया, तो वो हो जाता है अजातशत्रु। इसने अपने पिता की हत्या की थी और ये अपने पुत्र के द्वारा मारा जाता है। मगध का सम्राट जिसे अपरोप अपरोप परशुराम के नाम से जाना जाता है, तो ये हो जाता है महापद्मनाथ महापद्मनंद। प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास आकृति है, तो ये हो जाती है अर्धचंद्राकार। छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में सुक्तिमती राजधानी थी, तो ये चेदी की राजधानी हो जाती है। अभिलिखित साक्ष्य में प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी, तो ये खोदी गई थी कलिंग में। इसके बाद उदयन वासवदत्ता की दंत कथा संबंधित है, तो ये कौशाम्बी से संबंधित हो जाएगी। प्राचीन भारत में मगध साम्राज्य की सबसे प्रारंभिक राजधानी पाटलिपुत्र हो जाती है। अब बात कर लेते हैं हम थोड़ा सा धार्मिक आंदोलनों के बारे में। तो सबसे पहले आ जाता है जैन धर्म। जैन कल्प सूत्र की रचना की थी भद्रबाहु के द्वारा जो है जैन कल्प सूत्र की रचना की गई थी। भारत में पाल काल में एक महत्वपूर्ण अध्ययन केंद्र था, तो ये हो जाता है विक्रमशिला। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये ही आपसे पूछे जाते हैं सभी परीक्षाओं में। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के अति महत्वपूर्ण आचार्य थे। विरोचन हो जाते हैं, अतीश हो जाते हैं, दीपांकर और रत्नाकर शांति, ये सभी हो जाते हैं। फिर से जो है सुमेलित करने के लिए दे दिया गया है, एक क्वेश्चन आपका आता है सुमेलित करने के लिए, तो इधर स्थल दिए गए हैं और इधर आपके दिए गए हैं संबंधित तीर्थकर। तो श्रावस्ती से संबंधित हो जाते हैं आपके संभवनाथ, काकंदी से संबंधित हो जाते हैं सुविधानाथ, अयोध्या से संबंधित हो जाते हैं ऋषभनाथ और पभोसा से संबंधित हो जाते हैं आपके पद्मनाथ। ये क्वेश्चन कहाँ पूछा गया? तो ये आर ओ आर ओ की परीक्षा में आपसे पूछा गया क्वेश्चन है 2021 में।
तक्षशिला विश्वविद्यालय का उत्खनन कराया था तो ये कराया था जॉन मार्शल ने। महावीर का प्रथम अनुयायी बनाया था तो ये बना था आपका जामाली। त्रिरत्न सिद्धांत, डॉक्ट्राइन ऑफ थ्री ज्वेल्स, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान, ये जिस धर्म की महिमा है तो ये हो जाती है जैन धर्म की। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे तो ये हो जाते हैं मक्खलि गोसाल। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और यही आपसे पूछे जाते हैं। प्रारंभिक जैन साहित्य में लिखा गया था तो अर्धमगधी भाषा में लिखा गया था प्रारंभिक जैन साहित्य। यापनी एक संप्रदाय था, ये जैन धर्म का जो है संप्रदाय हो जाता है। तीर्थ, तीर्थंकर शब्द संबंधित है तो ये जैन धर्म से संबंधित हो जाएगा। जैन सभा जिसमें अंतिम रूप में श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ, ये हो जाता है पाटलिपुत्र में। प्रभासगिरी तीर्थ स्थल ये जैनों का हो जाता है। धर्म जो विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता है तो ये भी आपका जैन धर्म हो जाता है। जैनियों की पवित्र पुस्तकें ये हो जाती है अगम सिद्धांत। दर्शन जिसमें पुनर्जन्म के विश्वास को लेकर स्वीकार किया है, पुनर्जन्म को जो है स्वीकार करते हैं तो ये हो जाते हैं चार वाक। इसके बाद हमारा शुरू हो जाता है यहाँ से बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म से काफ़ी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में, ठीक है। और ये वन लाइनर की फॉर्म में दिए गए और रैपिड फायर जो है हमारा चल रहा है, ठीक है, रैपिड फायर। बुद्ध का जन्म हुआ था तो ये लुम्बिनी में हो जाता है। बुद्ध की मृत्यु जहाँ हुई थी वह स्थान हो जाता है उत्तर प्रदेश में कुशीनगर। बुद्ध के जीवन की घटना जिसको महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है तो वो हो जाता है गृह त्याग। गौतम बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन दिया था तो ये सारनाथ में दिया था। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं, जब सारे नाथ आ जाते हैं तब जो है प्रोग्राम शुरू होता है, ठीक है। जब सारे नाथ आ जाते हैं तो सारनाथ, उसी समय जो है प्रवचन दिया गया था। बुद्ध के उपदेश संबंधित है, ये आचरण की शुद्धता का पवित्रता माना जाता है। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की घटना का चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है तो ये हो जाता है प्रथम उपदेश में। धर्म चक्र परिवर्तन किया गया था तो ये सारनाथ में किया गया था। सारनाथ में अपना प्रवचन, प्रथम प्रवचन दिया था तो ये दिया था महात्मा बुद्ध ने। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे तो श्रावस्ती में दिए थे, ठीक है, सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए थे। बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी तो ये दी गई थी वैशाली में। बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था देवदत्त। बुद्ध द्वारा रूपांतरित में अनंतिम व्यक्त था तो ये हो जाता है सुबद्ध। त्रिपिटक है तो बुद्ध के उपदेशों का जो संग्रह है उसको त्रिपिटक के नाम से जाना जाता है। बौद्ध धर्म में भी त्रिरन त्रिरत्न होते हैं, ये इंगित करते हैं, तो ये इंगित करते हैं आपके बुद्ध धर्म और संघ को, ठीक है। जैन धर्म में भी आपके त्रिरत्न होते हैं और बौद्ध धर्म में भी आपके त्रिरत्न होते हैं। प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था तो अजात शत्रु के शासनकाल में हुआ था। संसार अस्थिर और क्षणिक है, यह कथन किसका है? तो यह कथन हो जाता है आपका बौद्धों का। बौद्ध धर्म ग्रंथ जिसने संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं तो वो हो जाता है विनय पिटक।
इसके बाद विदेशी राजा जिसने समुद्रगुप्त से अनुरोध किया था कि उसे भारत में बौद्ध विहार बनाने की अनुमति दी जाए, वह कौन था? तो वो हो जाता है बेक वर्मन। बोधगया में महात्मा बुद्ध ने दो बंजरों को उपदेश देकर अपना उपासक, दो बंजारों को अपना उपदेश देकर उपासक बना लिया था। वे दो बंजारे कौन थे? तो वे दो बंजारे हो जाते हैं मल्लिक और तपस्सु। सप्तपर्णी गुफा स्थित है, तो ये गुफा हो जाती है राजगृह विहार में। विशुद्धि मग नामक पुस्तक किस संप्रदाय से संबंधित है? तो ये संबंधित हो जाती है हीनयान से। शुद्धता के नियम, शुद्धता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाला बौद्ध दार्शनिक कौन था? तो ये हो जाता है नागार्जुन। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों की प्रसिद्ध तपस्थली है, ये कौशाम्बी है। कई बार जो है आपसे पूछा जाता है परीक्षाओं में। बौद्ध तथा जैन दोनों ही धर्म विश्वास करते हैं, तो दोनों धर्म विश्वास करते हैं कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं। अफगानिस्तान का बामियान प्रसिद्ध था, तो ये बुद्ध प्रतिमा के लिए प्रसिद्ध हो जाता है अफगानिस्तान का बामियान। देश में मूर्ति पूजा की जो नींव रखी गई है वो रखी गई है आपकी बौद्ध धर्म के द्वारा। वह काल जिसमें बुद्ध की खड़ी प्रतिमा बनाई गई है तो ये कुषाण काल हो जाता है। भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ बुद्ध प्रतिमा संबंधित है, तो ये संबंधित हो जाती है गुप्त काल से। विक्रमशिला विहार का संस्थापक थे, तो ये हो जाते हैं धर्मपाल। स्तूप के उत्खनन में सारिपुत्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं, तो ये प्राप्त हो जाते हैं सांची से। बौद्ध पवित्र स्थल जो निरंजना नदी पर है, तो ये बोध गया हो जाता है निरंजना नदी पर। एशिया के ज्योति पुंज के तौर पर जाना जाता है, तो गौतम बुद्ध को जाना जाता है एशिया के ज्योति पुंज के रूप में। गौतम बुद्ध के समय का प्रसिद्ध वैद्य जीवक किसके दरबार से संबंधित है? तो ये हो जाता है बिंबिसार के। बुद्ध कौशाम्बी में आए थे उदयन के राज्यकाल में। तिब्बत में बौद्ध धर्म में सुधार में महती भूमिका निभाने वाला उपाध्याय अतीश किस विहार के प्रसिद्ध विद्वान थे? तो ये हो जाते हैं विक्रमशिला विहार के। अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा शिव तथा आधी पार्वती प्रतीक है, तो ये प्रतीक हो जाती है देव और उसकी शक्ति का योग। गौतम बुद्ध ने प्रथम धार्मिक प्रवचन दिया था, तो ये जब सारनाथ आ जाते हैं सारनाथ में, तब दिया गया था ये प्रथम प्रवचन। भारत में सर्वप्रथम मानव मूर्तियों की पूजा हुई थी, तो ये हो जाती है बुद्ध की। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की वह घटना जिसका चरित्र मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है, तो ये हो जाता है प्रथम उपदेश। इसके बाद बात करने वाले हैं हम भगवत संप्रदाय और ब्राह्मण संप्रदाय से कौन कौन से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। भगवत गीता मूलतः महाभारत का अंश है, तो ये भीष्म पर्व में कहा गया है। नागार्जुन कोंडा शहर की स्थापना की गई है, तो इक्ष्वाकु राजवंश के द्वारा की गई है। यहाँ जो है सुमेलित करने के लिए दे दिया गया, इधर आपके देवता दिए गए, इधर आपकी उनकी पहचान दी गई है। शिव की पहचान होती है आपकी त्रिशूल से, विष्णु की होती है चक्र से, गणेश की हो जाती है रसिया फंदा से, और सरस्वती की हो जाती है उनके हाथों में ली गई वीणा से।
सही सुमेलन जो है यहाँ भी करना है आपको, इधर आपके दार्शनिक हो जाते हैं और इधर आपके हो जाते हैं दर्शन। रामानुज ये हो जाते हैं विशिष्ट द्वैतवाद के दर्शन, माधवाचार्य हो जाते हैं द्वैतवाद के, निम्बार्क हो जाते हैं देता द्वैत के और वल्लभाचार्य हो जाते हैं शुद्ध द्वैत के। ठीक है, सारे क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके लिए। मंडन मिश्र, मंडन मिश्र शिष्य थे, तो ये हो जाता है कुमारिल भट्ट के। तुम्हारा अधिकार कर्म पर है, फल की प्राप्ति पर नहीं, यह कहा गया था गीता में। मोक्ष के साधन के रूप में ज्ञान, कर्म तथा भक्ति को समान महत्व देता है, तो ये देता है भगवत गीता। भागवत धर्म से संबंधित प्राचीन अभिलेखीय साक्ष्य मिलता है, तो ये मिल जाता है हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख। इसके बाद आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ थे, कौन कौन से? ज्योतिमठ, द्वारिका, पुरी और श्रृंगेरी। ठीक है, चार मठ जो है आपको याद रखना है और ये भारत के चारों कोनों में जो है कुछ इस प्रकार से आपको ये मिल जाते हैं। यहाँ फिर से जो है सुमेलित करने के लिए दे दिया गया एक क्वेश्चन बच जाता है आपका नैनार। नैनार कौन थे? तो नैनार हो जाते हैं शैव धर्मानु धर्मानुयायी। ठीक है, ये हो जाते हैं नैनार। यहाँ से फिर से जो है आपको दिया गया है सुमेलित करने के लिए, इधर आपकी सूची एक हो जाती है, सूची दो यहाँ दी गई है। वल्लभाचार्य पुष्टि मार्ग से संबंधित हो जाते हैं, रामानुज विशिष्ट द्वैत से संबंधित हो जाते हैं, माधवाचार्य द्वैतवाद से संबंधित हो जाते हैं और शंकर जो है ये अद्वैतवाद से संबंधित हो जाते हैं। और अब आ जाता है हमारा नंबर आ जाता है मौर्य जो साम्राज्य है, मौर्य काल या मौर्य एम्पायर इसको कह सकते हैं। जो भी यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं सब इस रैपिड फायर में आपको मिलने वाला है आज ही। मौर्य के इतिहास के लिए अधिक प्रमाणिक माना जाता है तो विष्णु पुराण को माना जाता है मौर्य के इतिहास के लिए अधिक प्रमाणिक। आंध्रों के इतिहास के लिए अधिक प्रमाणिक माना जाता है तो ये मत्स्य पुराण को माना जाता है। मौर्य काल में सदैव राजा के पास रहने वाले विष परीक्षक वैद्य को कहा जाता था तो ये कहा जाता जांग लिविन। शासक जो मौर्य राजवंश से संबंधित नहीं है तो अग्निमित्र जो है ये मौर्य वंश से संबंधित नहीं है। अशोक के स्तंभ लेखों के लिए पत्थर निकाला जाता है तो ये निकाला जाता है चुनार से। अशोक का वह शिलालेख जो धार्मिक संश्लेषण के बारे में कहता है तो वे कहता है बारवा शिलालेख। सम्राट अशोक ने अपने राज्याभिषेक के बाद कलिंग पर विजय प्राप्त किया था तो ये किया गया था आठ वर्ष के बाद में। प्राकृत भाषा के पोषक थे तो ये हो जाते हैं सातवाहन नरेश। कला के लोक पक्ष को अधिक प्रोत्साहन मिला है तो ये मिल जाता है सातवाहन के काल में। मथुरा मूर्ति कला शैली प्रारंभ हुई थी तो ये हो जाते हैं कुषाण के शासनकाल में। वे शासकों जिन्होंने गिरनार क्षेत्र में जल संसाधन व्यवस्था की ओर ध्यान दिया तो ये हो जाता है चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक। इन्होंने जल संसाधन जल संसाधन व्यवस्था की ओर ध्यान दिया था। राजा जिसके एक अभिलेख में सूचना मिलती है और शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था तो ये हो जाते हैं अशोक। सारनाथ स्तंभ का जो निर्माण है वो भी कराया गया था अशोक के द्वारा। अशोक द्वारा स्थापित सबसे सुरक्षित स्तंभ है तो ये हो जाता है लोही लोरिया नंदनगढ़।
अशोक का वह अभिलेख जो कनक मुनि बुद्ध के अस्तित्व को प्रमाणित मानता है, तो ये हो जाता है निगाली सागर स्तंभ अभिलेख। गुर्जरा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का नाम उल्लेख किया गया है, ये स्थित हो जाता है मध्य प्रदेश के दतिया जिले में। अशोक के अभिलेखों में पूर्ण रूपेण धार्मिक सहिष्णुता के प्रति समर्पित अभिलेख है, तो ये हो जाते हैं जो है बारहवां अभिलेख हो जाता है अशोक के अभिलेखों में पूर्ण रूपेण धार्मिक सहिष्णुता। ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम पढ़ा था तो जेम्स प्रिंसेप के द्वारा, ये भी कई बार आपसे पूछ लिया जाता है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और यही आपसे पूछे जाएंगे। प्राग अशोक ब्राह्मी लिपि का पता चलता है तो ये चलता है अनुराधापुर से। पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख मिलते हैं तो ये मिल जाते हैं आपको प्राकृत भाषा में, ठीक है। सारे क्वेश्चन आप देख सकते हैं राइट साइड में, ये जो है सभी के सभी जो है कहीं ना कहीं पूछे गए क्वेश्चन हैं। अपने साम्राज्य के उत्तरी पश्चिमी भाग में उत्कीर्ण राजाओं के राजाज्ञाओं के लिए अशोक ने लिपियों का प्रयोग किया था, तो ये किया गया था अरामाइक का, ग्रीक का और खरोष्टी का। इलाहाबाद में अशोक स्तंभ जो सूचना प्रदान करता था तो ये करता है समुद्रगुप्त के बारे में। फाह्यान भारत आया था तीन सौ निन्यानवे एडी आफ्टर डेथ जो है ये हो जाता है। कलिंग युद्ध का विवरण मिलता है तो ये तेरहवीं शिलालेख से मिल जाता है। कलिंग, कलिंग में तीन अक्षर हो जाते हैं और तीन ही अक्षर जो यहाँ पर दिए गए हैं तेरहवें में। मौर्यन मंत्री परिषद में राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित था तो ये हो जाता है समाहर्ता। अशोक का समकालीन तुर में राजा था तो ये हो जाता है मिस्र। मकदूनिया में अशोक का समकालीन राजा था तो ये हो जाता है एंटीगोन गोंटास। टॉलमी फिलाडेल्स जिसके साथ अशोक के राजनय संबंध थे शासक का हो जाता है तो ये हो जाता है मिस्र का। एक इतिहासकार के अनुसार शिलालेखों में अशोक के अशोक ने जिस धर्म का प्रतिपादन किया है वह वस्तुतः कौन सा राजधर्म हो जाता है तो वो हो जाता है फ्लीट। आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप है तो ये हो जाता है ब्राह्मी। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के विद त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की है तो ये हो जाते हैं अशोक। सांची का जो स्तूप है वो बनवाया गया था, वो अशोक के द्वारा ही बनवाया गया है सांची का स्तूप। ब्राह्मी लिपि का प्रथम उद्वाचन उत्कीर्ण अक्षरों से किया जाता है तो ये किया जाता है स्तंभों पर। कुलंदी बाग में प्राचीन स्थान था तो ये हो जाता है पाटलिपुत्र का। मौर्य काल में तक्षशिला के प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र के द्वार खुले थे तो ये खुल जाते हैं ब्राह्मणों, क्षत्रियों और वैश्यों के लिए, ठीक है। मौर्य काल में तक्षशिला के प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र के द्वार ये खुले थे। मौर्य काल में दंड विधान थे तो काफ़ी जो है कठोर दंड विधान दिए गए थे मौर्य काल में।
कालसी प्रसिद्ध है तो ये हो जाती है अशोक के शिलालेख के कारण। चाणक्य का दूसरा नाम क्या था तो ये हो जाता है विष्णुगुप्त। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन व्यतीत किए थे तो ये किए गए थे इन्होंने श्रवणबेलगोला में। अशोक का वह अभिलेख जिसमें धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत की बात कही गई है, ये हो जाता है बारहवां अभिलेख। इसके बाद बात आ जाती है मौर्योत्तर कालीन भारत की, ठीक है, post Maurya period of India. Simuka की बात करेंगे, सिमुक संस्थापक था तो सातवाहन का जो है संस्थापक हो जाता है। कादर्मक क्षत्रपों ने अति दुर्लभ सिक्के प्रचलित किए थे तो ये किए गए थे ताम्र धातु के। अशोक के द्वितीय शिलालेख में उल्लेख नहीं है तो ये हो जाता है सातवाहन का। खारवेल के विषय में जानकारी प्राप्त होती है तो हाथी गुम्फा का जो अभिलेख है उससे खारवेल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। राजवंशों में सबसे पुराना राजवंश कौन सा है तो ये सातवाहन ही हो जाएगा। मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राजा बना था सातवाहन। सातवाहनों की राजधानी अवस्थित थी तो ये हो जाती है अमरावती। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख की तिथि है तो ये हो जाती है इक्यासी ईस्वी सन की। बुद्ध का सिक्कों पर अंकन हुआ था तो ये हो जाता है कनिष्क के शासनकाल में। उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबों के सिक्के को जारी किया गया था तो ये किया गया था कुषाणों के द्वारा। काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना अभिलेख मिलता है तो ये मिल जाता है आपको काठियावाड़ के रुद्रदामन से। प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए गए थे तो नियमित रूप से चलाए गए थे कुषाणों के द्वारा। प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए गए थे कुषाणों के द्वारा। बिना बेगार के सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया था रुद्रदामन प्रथम ने। प्राचीन भारत के साहित्यिक इतिहास में पाणिनि और पतंजलि ख्याति प्राप्त नाम है फले फूले, तो ये हो जाता है शुंग राजवंश के समय के। विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था तो ये अट्ठावन ईसा पूर्व से संबंधित हो जाता है। महाभाष्य के लेखक पतंजलि समसामयिक थे तो ये हो जाते हैं पुष्यमित्र शुंग के समसामयिक हो जाते हैं। विक्रम एवं शक संवतों में अंतर होता है तो ये हो जाता है 135 वर्ष का अंतर हो जाता है विक्रम एवं शक संवतों में। इसके बाद फिर से जो है ये सुमेलित करने के लिए दे दिया है। ड्रीमेट्रियस हो जाते हैं हिंदी यूनानी, रुद्रदामन हो जाते हैं शक, गोंडोफर्नीज हो जाते हैं पल्लव, विम हो जाते हैं ये कुषाण। और चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है ये हम यहीं समाप्त करते हैं, क्योंकि वीडियो जो है ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और इसका जो दूसरा पार्ट है ये हम आपके सामने कल लेकर आएंगे, ठीक है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं कल दूसरे पार्ट के साथ में, और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।